नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, यदि अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। और हाँ, यदि आप टेस्ट देना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है टेलीग्राम का, आप उस पर क्लिक कीजिए और प्रतिदिन शाम चार बजे आकर हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर टेस्ट दीजिए, आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन टेस्ट के तुरंत बाद मिल जाया करेगा। तो चलिए हम जिस काम के लिए आए उसको शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि अग्नाशय को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला HARMONE निम्न में से कौन सा है? मतलब कौन सा ऐसा HARMONE है जो हमारा अग्नाशय PANCREAS है उसको पाचक रस उत्पादित करने के लिए प्रेरित करता है? तो हमारा है सिक्रेटिन। यहाँ सिक्रेटिन लिखा है तो गलत है, लेकिन यहाँ पे होना चाहिए क्या? सिक्रेटिन, का में आधा र, ठीक है। बाकी जो ऑप्शन इसमें रेनिन, रेनिन क्या होता है? जो दुग्ध प्रोटीन हमारी कैसिन होती है उसको कैल्शियम पैराकैसिनेट में तोड़ने का काम करता है। बाकी ट्रिप्सिन हो गया और अगला ऑप्शन है पेप्सिन, ये भी प्रोटीन को उसके छोटे छोटे मॉलिक्यूल में तोड़ते हैं, ठीक है। ट्रिप्सिन और पेप्सिन भी प्रोटीन तोड़ते हैं। रेनिन दुग्ध प्रोटीन को तोड़ता है, जो दूध में प्रोटीन होता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है इंसुलिन होता है। इंसुलिन क्या होता है? इंसुलिन एक प्रकार का प्रोटीन होता है, ठीक है। इंसुलिन क्या होता है? एक प्रकार का प्रोटीन होता है। और इसमें कौन सी धातु अगर पूछी जाए तो इसमें कौन सी धातु होती है? जस्ता, ठीक है, इसमें जस्ता धातु पाई जाती है। अच्छा, इंसुलिन सिक्रीट कहाँ से होता है? तो जो हमारी अग्नाशय है, ठीक है, PANCREAS है, ठीक है। आ, इसे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था PANCREAS क्या होता है, एक मिक्स ग्लैंड है, ठीक है। आपके शरीर की सबसे बड़ी मिक्स ग्लैंड कौन है, मिश्रित ग्लैंड कौन है? PANCREAS है। तो उसके ऊपर क्या पाया जाता है? लैंगरहैंस की दीपिकाएं पाई जाती है, ठीक है, जिसे आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस कहा जाता है। उस पर तीन प्रकार की सेल होती हैं, एक अल्फा, एक बीटा, एक गामा। उसमें से जो BETA CELL होती है उससे इंसुलिन का स्रावण होता है, ठीक है। इंसुलिन कहाँ स्रावित होता है? जो आपका PANCREAS होता है उसके ऊपर लैंगरहैंस की दीपिकाएं होती हैं, उनमें तीन प्रकार की सेलें होती हैं, अल्फा, बीटा, गामा। और BETA CELL से क्या सिक्रेट होता है आपका? इंसुलिन सिक्रेट होता है, ठीक है। और जो अल्फा सेल होता है उससे आपका सोमैटोस्टैटिन सिक्रेट होता है। और आपका एक गामा सेल होता है, ठीक है, नहीं गलत मैंने बताया, अल्फा सेल से ग्लूकेगान सिक्रेट होता है और गामा सेल से आपका सोमैटोस्टैटिन सिक्रेट होता है, ठीक है। आप ये भी याद रखिएगा। हमारा अगला प्रश्न है कि मानो नहीं, मानव HARMONE, ठीक है, मनुष्य में HARMONE इंसुलिन उत्पन्न होता है। तो वही इसका हमने बताया कि ये आपका जो PANCREAS है, अग्नाशय है, ठीक है, अग्नाशय के ऊपर जो लैंगरहैंस की दीपिकाएं पाई जाती हैं, ठीक है, उन लैंगरहैंस की दीपिकाओं की जो तीन सेलें होती हैं उनमें से BETA CELL से ये सिक्रीट होता है। अल्फा सेल से ग्लूकेगान सिक्रीट होता है और गामा सेल से सोमैटोस्टैटिन सिक्रीट होता है, ठीक है। और इंसुलिन का काम क्या होता है? ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को मेंटेन करना। अगर ब्लड का में ग्लूकोज का लेवल बढ़ता है तो उसको ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करके यकृत में वो सेव कर देता है। अगर कम होता है तो फिर उसको ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है। तो ये हो गया आपका इस प्रश्न का उत्तर। बाकी अगर यहाँ तीन चीज़ें और देख रही हैं, यकृत क्या होती है? आपके शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि अगर पूछी जाए, आपके आपके शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि और सबसे बड़ा पार्ट, इंटरनल पार्ट में सबसे बड़ा पार्ट और सबसे बड़ी ग्रंथि आपकी यकृत है, ठीक है। और पिट्यूटरी क्या है? सबसे बड़ी, सबसे छोटी ग्रंथि है। पिट्यूटरी ग्रंथि जो आपकी ये वाली है, ये आपके शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। अग्नाशय सबसे बड़ी मिक्स ग्रंथि है, ठीक है। सब अगर पूछा जाए आपसे सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि कौन है, तो आपका अग्नाशय हो जाएगा। अग्नाशय आपके शरीर की दूसरी बड़ी ग्रंथि भी है, ठीक है। अग्नाशय आपके शरीर की दूसरी बड़ी ग्रंथि है। पहली सब पहली ग्रंथि है यकृत, दूसरी सबसे बड़ी क्या है? अग्नाशय। लेकिन ये कौन सी ग्रंथि है? मिश्रित है। अगर आपसे अंतःस्रावी ग्रंथि सबसे बड़ी पूछी जाए तो आपकी हो जाएगी THYROID. अगर सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि पूछी जाए तो आपका तो हो जाएगा THYROID, ठीक है। पिट्यूटरी भी क्या एक अंतःस्रावी ग्रंथि है, ठीक है। अंतःस्रावी ग्रंथ और बहिःस्रावी ग्रंथ में अंतर क्या होता है? जैसे जो बहिःस्रावी ग्रंथियां होती हैं, ठीक है, जो बहिःस्रावी ग्रंथियां होती हैं वे जो एंजाइम या HARMONE सिक्रीट करते हैं वे नलिकाओं के माध्यम से जिस स्थान पे जाना होता है वहाँ पे पहुँचाते हैं। और जो अंतःस्रावी ग्रंथियां होते हैं वे जो HARMONE या एंजाइम सिक्रीट करते हैं वे उसको ब्लड में, मतलब जो ब्लड प्लाज्मा होती है उसके द्वारा शरीर के विभिन्न अंग में पहुंचाते हैं। अब ये मान के चलिए कि जो बहिःस्रावी ग्रंथियां होती हैं वे हमारी लैंडलाइन फ़ोन है, मतलब जो फ़ोन करेगा उसके पास भी एक तार जुड़ा होगा, वो कई तारों से जुड़ता हुआ जो रिसीवर होगा उस तक पहुंचेगा, ठीक है। वो तार के माध्यम से आपकी बात कराता है, ठीक है, आपकी आवाज़ एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाता है। तो ये क्या हो गया? ये बहिःस्रावी हो गया। और अंतःस्रावी जो आज हमारा मोबाइल फ़ोन हमने नंबर डायल किया और ओके कर दिया, उसके बाद हमें तार की ज़रूरत नहीं है, वो सिग्नल वहीं पहुंच जाएगा जिसके पास हमने भेजा था। वैसे अंतःस्रावी ग्रंथियां क्या करती हैं, वो HARMONE सिक्रीट कर देती हैं, ब्लड में मिला देती हैं, उसके बाद वो चिंता नहीं करती, जहां उसको पहुंचना होता है वो ब्लड के माध्यम से पहुंच जाता है। जैसे नंबर डायल कर देने के बाद मोबाइल का फ़ोन उसी नंबर पर पहुंच जाता है जिस पे हमने डायल किया, ठीक है, उसके लिए तार की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। यही इतना अंतर है, बेसिक अंतर, बाकी साइंस की भाषा में बहुत ज़्यादा है, ठीक है, उसकी ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है। इसीलिए इस चैनल का नाम है री एजुकेशन। आपने जो एजुकेशन एक बार प्राप्त की ग्रेजुएशन तक की, उस एजुकेशन से बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है आपका, आपको व्यवहारिक ज्ञान ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। आपका व्यवहारिक ज्ञान आपकी सफलता में ज़्यादा मदद करेगा, ना कि आपका साइंटिफिक ज्ञान, ठीक है। साइंटिफिक ज्ञान आप अगर यूज करना चाहते हैं तो आप हायर जाइए, ठीक है, पीएससी करिए, एमएससी करिए, पीएचडी करिए, वहाँ पे ज़्यादा प्रयोग होगा, यहाँ पे तो नॉर्मल ज्ञान प्रयोग होगा। तो कथन ए, डायबिटीज इंसिपिडस वाले व्यक्ति को प्रायः प्यास लगती है, ठीक है। डायबिटीज इंसिपिडस वाला व्यक्ति अतिशय स्राव से ग्रस्त होता है, यहाँ तो बेसोप्रेसिन लिखना चाहिए था लेकिन नहीं लिखा तो कोई बात नहीं। हाँ, पहली बात यह है कि डायबिटीज इंसिपिडस वाले व्यक्ति को प्यास ज़्यादा लगती है, क्यों? क्योंकि इनके शरीर का डिहाइड्रेशन ज़्यादा होता है, इनको पानी का लॉस ज़्यादा होता है, ठीक है, प्यास ज़्यादा लगती है, साथ साथ इनको पेशाब भी ज़्यादा लगती है, ठीक है। तो ये चीज़ सही है, कथन ए आपका सही है लेकिन आपका कारण गलत है, ठीक है। तो आपका सी आंसर फिर सही हो जाएगा। डायबिटीज दो प्रकार का होता है, एक हो जाएगा डायबिटीज इंसिपिडस, एक हो जाता है DIABETES MELATES. मेलेटस में आदमी बहुत ज़्यादा दुबला पतला भी हो जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप HARMONE है, ठीक है। इंसुलिन आपने अभी देखा, इंसुलिन क्या है, मानव HARMONE है, वो BETA CELL से सिक्रीट होता है, ठीक है। और इंसुलिन में जस्ता धातु पाई जाती है, यह ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को कंट्रोल करता है, ठीक है। और बाकी थायरॉक्सिन क्या है, ये THYROID ग्रंथ से सिक्रीट होती है। एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन लिखा है, चाहे एस्ट्रोजन कहिए, एस्ट्रोजन क्या है, जब मासिक धर्म शुरू होता है तो आप देखते हैं कि प्रो, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन दोनों कैसे, अरे दोनों HARMONE सिक्रीट होती हैं। तो ये तीनों क्या हो गई, मानो। और बाकी साइटोकाइनिन क्या है, ये पादप HARMONE है, ठीक है। साइटोकाइनिन कैसा HARMONE है आपका, पादप HARMONE है। अगला प्रश्न हमारा है, यकृत और मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है। यकृत और मांसपेशियों में जो ऊर्जा होती है वो ग्लाइकोजन के रूप में जमा हो जाती है, ठीक है। हमारा जो शरीर है ना बहुत चालाक है, ठीक है। आप उसको ज़्यादा ऊर्जा देंगे वो उसे स्टोर करके रख लेगा, ठीक है। बाकी कुछ ऊर्जा से वो काम करता रहेगा। जैसे आपके पास दो अकाउंट होता है ना, एक करंट का अकाउंट, एक होता है सेविंग अकाउंट, कुछ होता है फिक्स्ड डिपॉजिट। उसी प्रकार जो करंट अकाउंट में उसकी एनर्जी होती है जो आपके ब्लड में घूमती रहती है, वो समझिए उसका करंट अकाउंट का डाटा है। उससे वो क्या करता है, आपकी सब जरूरत की सभी चीज़ें पूरी करता है। मान लो करंट अकाउंट में पैसा नहीं बचा तो क्या करता है, सेविंग अकाउंट से लेता है, ठीक है। सेविंग अकाउंट क्या, जो ग्लाइकोजन में उसने कन्वर्ट करके यकृत में या आपके अन्य अंगों में स्टोर किया है, ठीक है। यदि वहाँ से भी काम नहीं चलता तब आपका वो फिक्स डिपॉजिट आपने जो किया है, आपने अपने पेट वेट में जो रखा है, ठीक है, फैट बना के रखा है, और अपने गाल पे, ठीक है, अपने थाई पे, ये सब क्या है, ये फिक्स डिपॉजिट है। इतनी जल्दी ये गलती नहीं है, ये तब गलेंगी जब आपके जो ब्लड में जो ग्लूकोज लेवल हो कम हो जाए, आपके जो इंटरनल आर्गन में आर्गन में जो क्या नाम है ग्लाइकोजन के रूप में जो जमा है वो ख़त्म हो जाए, फिर उसके बाद फैट की बारी आएगी, ठीक, फिर प्रोटीन की बारी आएगी। तो ये फिक्स्ड डिपॉजिट है, इतनी जल्दी गलती नहीं। इसलिए यदि आप व्यायाम करना शुरू करते हैं तो आप दस दिन में अपना फैट कम नहीं कर सकते, क्योंकि आपके पास एक करंट अकाउंट है, फिर सेविंग अकाउंट है, उसके बाद फिक्स्ड डिपॉजिट का पैसा टूटेगा, ठीक है। तो आप महीने, दो महीने, छः महीने मेहनत करिए, फिर आपकी बॉडी शेप में आएगी। सूखा सहिष्णुता से संबंधित HARMONE है। सूखा, यदि कहीं सूखा पड़ जाए तो पेड़ पौधे अपने आप को बचाने के लिए किस HARMONE का सिक्रेशन करते हैं? वह एब्सिसिक एसिड का सिक्रेशन करते हैं, ठीक है। ये क्या करता है? उनको सूखे से लड़ने से सहायता करता है, ज़्यादा पानी के लाभ से इनको बचाता है, ठीक है। अगला है, कौन सा लड़ो और उड़ो HARMONE कहलाता है, ठीक है। कौन सा ऐसा HARMONE है जिसको लड़ो और उड़ो HARMONE कहा जाता है? ये आपका कौन सा है? एड्रीनेलिन, ठीक है। एड्रीनेलिन क्या है? लड़ो और उड़ो HARMONE. या तो इसके सिक्रेट होने के बाद या तो आप लड़ेंगे या तो आप भाग जाएंगे। इसका एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैं बताऊं आपको। मैं जब छोटा था तो मैं रेलवे लाइन पार कर रहा था, ठेला जो गांव में होता है तीन पहिए वाला, जिसपे अपना अनाज या कोई भी चारा वारा ढोते हैं, उसको मैं पार कर रहा था रेलगाड़ी की पटरी को। अकेले था, दस मिनट से लगा था, पूरा ठेला जो था वो पटरी के बीच में आ गया था, लेकिन उसे पार नहीं कर पाता। लेकिन जैसे ट्रेन की हार्न मेरे कान में गई, ट्रेन मुझसे तीन सौ चार सौ मीटर की दूरी पर थी, इतनी एनर्जी कहाँ से आई जिस ठेले को मैं दस मिनट से नहीं पार कर पा रहा था उसको मैं एक सेकंड के भीतर पलट दिया, ठीक है। जबकि मेरी उम्र इतनी नहीं थी कि इतनी ताकत मेरे अंदर हो, लेकिन कहाँ से आई वो, कहाँ से आई? एड्रीनेलिन से, ठीक है। दूसरा कोई कहेगा अरे भगवान ने ताकत दी, भगवान ने नहीं दी, हमारा जो शरीर है इसमें बहुत कुछ है, ठीक है, आप उसका सही से उपयोग तो कीजिए। वो मेरे अंदर क्या सिक्रेट हुआ? ट्रेन को देखने के बाद क्या हुआ? मुझे डर लगा, डर लगने के बाद क्या हुआ? एड्रेनलिन सिक्रेट हुई, ठीक है। एड्रेनलिन सिक्रेट होने के बाद मेरे अंदर इतनी ताकत पैदा हो गई कि मैं उस जिस ठेले को पिछले दस मिनट से पार नहीं कर पा रहा था उस पटरी को, उसको मैं एक सेकंड के भीतर उस पूरी पटरी से पलट देता हूँ, ठीक है। तो ये होता है एड्रेनलिन की पावर, ठीक है। ये लड़ो या उड़ो HARMONE के नाम से जाना जाता है। ऑक्सीटोसिन क्या होती है? एक दो स्रावित हार्मोन्स होता है, ठीक है। एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है, ये सब लिंग HARMONE है। अगला प्रश्न है हमारा, स्त्रियों, स्त्री, स्त्रियों में रजोनिवृत्ति के पश्चात निम्न में से किस HARMONE का उत्पादन समाप्त हो जाता है? क्या कह रहा है कि जब उनका मासिक धर्म समाप्त होता है स्त्रियों में तो किस HARMONE का सिक्रीशन बंद हो जाता है? तो इसमें आपका सही हो जाएगा प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन दोनों होता है, ठीक है। ये इन दोनों HARMONE का सिक्रीशन बंद हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन सही होना चाहिए था, लेकिन अगर एक पे लगा तो प्रोजेस्ट्रॉन, ये क्वेश्चन सही नहीं है, ठीक है। आप जब स्त्रियों में मासिक धर्म बंद होता है उस समय प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन दोनों का सिक्रीशन बंद हो जाता है, ठीक है। एस्ट्रोजन का तो कम्प्लीटली बंद हो जाता है, ठीक है। तो ये दोनों ऑप्शन यहाँ पे सही होने चाहिए थे, तो इनमें से कोई नहीं हटा के यहाँ पे ऑप्शन प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन दोनों, ठीक है, याद रखिए कि दोनों इसका सिक्रेशन बंद हो जाता है। निम्नलिखित में से मनुष्य के शरीर में कौन सी ग्रंथि वाहि वाहिनीहीन है? ठीक है, कौन सी ग्रंथि वाहिनीहीन है? मैं वाहिनीहीन का मतलब क्या हो गया? वही ग्रंथियां जो मोबाइल की तरह काम करती है, मतलब HARMONE का सिक्रीशन करके ब्लड में डाल दिए, ठीक है। अब प्लाज्मा का काम क्या है? उस HARMONE को उसकी जहाँ पे पहुँचाना है वहाँ तक पहुँचाए। तो इसमें वाहिनीहीन क्या हो जाएगी? अंतःस्रावी ग्रंथियाँ, क्योंकि बहिःस्रावी ग्रंथियाँ ये लैंडलाइन वाली फ़ोन की तरह काम करती थी, ये यहाँ से तार जाता था वहाँ तक, ठीक है, तो वो से हो जाती थी बहिःस्रावी ग्रंथियाँ। तो अंतःस्रावी ग्रंथियाँ क्या होती हैं? उनमें वाहिनियाँ नहीं पाई जाती, उसमें नलियाँ नहीं पाई जाती हैं। अगला प्रश्न हमारा है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? यकृत। यदि मानव का सबसे बड़ा अंग पूछा जाए तो क्या हो जाएगा? इंटरनल अंग यकृत। सबसे छोटी ग्रंथि पूछी जाए तो आपकी हो जाएगी पिट्यूटरी। सबसे छोटी ग्रंथि अगर पूछी जाए पिट्यूटरी, यह कैसी है? अंतःस्रावी ग्रंथि है। सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि पूछी जाए तो आपका हो जाएगा अग्नाशय, ठीक है। सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि पूछी जाए आपका अग्नाशय या PANCREAS हो जाएगा। और यही वह ग्रंथि है जो दूसरे नंबर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, ठीक है। यदि पूछी जाए दूसरे नंबर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है, ये ना पूछा जाए कि अंतःस्रावी बहिःस्रावी की मिश्रित, तो आपका हो जाएगा अग्नाशय। सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन होती है? वो होती है हमारी THYROID, ठीक है। एक और याद रखना, THYROID सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न अंगों में से पित्त का संचयन किसमें होता है? मतलब पित्त कहाँ संचित होता है? पित्त का सिक्रीशन होता है यकृत से, लेकिन वह संचित होता है पित्ताशय में, ठीक है। संचित कहाँ होता है वो? पित्ताशय में, लेकिन यकृत में उसका संश्लेषण होता है, ठीक है। ये चीज़ आपका हो गया। और अग्नाशय या PANCREAS क्या है? इससे सभी प्रकार के पाचक रस का सिक्रीशन होता है, ठीक है। अग्नाशय PANCREAS से क्या होता है? सभी प्रकार के पाचक रस का सिक्रीशन होता है, इसे पूर्ण पाचक एंजाइम सिक्रीशन यही होता है, ठीक है। और दूसरी क्या है? अग्नाशय पे जो लैंगरहैंस की दीपिकाएं पाई जाती हैं उस पर तीन प्रकार के सेल पाए जाते हैं, alpha beta gamma. BETA cell से इंसुलिन का सिक्रीशन होता है जो ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को मेंटेन करता है, ठीक है, ये भी याद रखनी है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि गैसीय स्थिति में पाया जाने वाला HARMONE है, तो ऐसा कौन सा HARMONE है? वो हमारा है एसिटिलीन, ठीक है। एसिटिलीन क्या है?
सॉरी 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 जो एसिटिलीन होती है ये फलों को पकाने में प्रयोग होती है ये गैस, लेकिन जो पादप HARMONE होता है वो हमारा कौन सा होता है, एथिलीन, ठीक है। आप एथिलीन को टिक करिएगा, मैंने यहाँ गलत टिक कर दिया। एथिलीन क्या होती है, पौधों में पाई जाने वाला एक HARMONE है जो पौधों जो फलों को पकाने में मदद करती है। एसिटिलीन भी जो कच्चे फल होते हैं, हरे फल होते हैं, उनको पकाने के लिए प्रयोग किया जाता है, लेकिन ये कृत्रिम रूप कृत्रिम रूप से रूप से बना के प्रयोग किया जाता है, ठीक। कार्बाइड का जब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में वो क्रिया करती है तो एसिटिलीन गैस बनती है, ठीक है, जो नमी पाती है कार्बाइड। तो एसिटिलीन का जो हमारा फार्मूला होता है वो होता है सी टू एच टू, ठीक है। और एथिलीन का जो हमारा फार्मूला होता है वो होता है सी टू एच फोर, ठीक है। तो इस प्रकार इस ये दोनों अलग हैं। ये क्या है, एक पादप HARMONE है एथिलीन, और एसिटिलीन पादप HARMONE ना होकर ये केमिकल गैस है। ये कच्चे फलों को पकाने में हमारी मदद करता है, ठीक है। एसिटिलीन कच्चे फलों को पकाने में मदद करता है, वेल्डिंग करने में भी इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है, क्योंकि इससे ऊर्जा निकलती है। अगला प्रश्न हमारा कि मानव शरीर का कौन सा भाग शरीर का ताप नियंत्रित रखता है, तो ये आपका हो जाएगा फेफड़ा, ठीक है। फेफड़ा क्या करता है, हमारे शरीर के ताप को नियंत्रित रखता है, ठीक है। वह किस प्रकार नियंत्रित रखता है कि जैसे जब ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैसें को साथ के साथ हमारा जो जलवाष्प है वो भी सेल तक पहुंचता है, तो सेल जो होती हैं वे कौन सी क्रिया करती हैं, वे अपना भोजन बनाती हैं, वहाँ से ऊर्जा निकलती है। उस ऊर्जा को जो हमारी जलवाष्प होती है वो सोख लेती है थोड़ी बहुत ऊर्जा को जो वहाँ गर्मी होती है, और उसको बाहर निकाल देती है। तो शरीर का तापमान को नियंत्रित करने का काम भी हमारा फेफड़ा करता है, क्योंकि जो जलवाष्प होते हैं वो इंटरनल एनर्जी जो हीट होती है उसको सोख के बाहर निकाल देती है। इसलिए आप ठंडी में देखते हैं जब विकराल ठंडी पड़ रही तो भी आपके नाक से जो हवा निकलती है वो गर्म निकलती है, वो क्या है, इंटरनल जो एनर्जी होती है उसका लॉस करती है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, सामान्य मानव शरीर का तापक्रम होता है। सामान्य मानव शरीर का तापक्रम इसमें से कोई नहीं, ठीक है। चौथा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, क्योंकि जो तापक्रम होता है वो होता है ninety eight point six degree Fahrenheit, ठीक है। या ये कहें, या कहें हम thirty seven degree Celsius, thirty six point nine या थर्टी सेवन कह दें, या अगर केल्विन में कहें तो तीन सौ दस केल्विन, ठीक है, तीन सौ दस केल्विन। केल्विन पैमाने में तापमान कभी भी जीरो केल्विन से नीचे नहीं जाता, आप ये भी याद रखिएगा। आपका प्रश्न पूछा जाता है किस पैमाने में तापमान माइनस में नहीं जाता, तो आपका हो जाएगा केल्विन पैमाना। आप कमेंट करके बताइएगा कि जीरो डिग्री केल्विन में कितने डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। प्रश्न क्या है, जीरो डिग्री केल्विन में कितने डिग्री सेल्सियस होता है, इस प्रश्न का उत्तर आप कमेंट में दीजिएगा, ठीक है।
अगला प्रश्न हमारा है कि निम्न में से परजीवी पौधे की पहचान करें, ठीक है। इनमें से कौन सा पौधा हमारा परजीवी है? तो हमारा परजीवी इसमें कौन है? अमरबेल, ठीक है। अमरबेल क्या है? परजीवी। परजीवी का अर्थ होता है कि जो अब भोजन के लिए और आवास के लिए दोनों को दोनों को दोनों के लिए वो दूसरे पौधे पर निर्भर हो। तो अमरबेल क्या करता है? वो दूसरों पौधे पर वो लटका रहता है और जो उसके अपने हुक होते हैं वो पेनिट्रेट करके उस पौधे के अंदर डाल देते हैं और उसका जो खाना होता है वो खुद चूस लेता है। तो अमरबेल खाना नहीं बनाता क्योंकि उसके पास क्लोरोफिल नहीं होता। अब क्लोरोफिल नहीं है तो खाना बना नहीं पाएगा, वो दूसरों पौधे पे वो उगता है और उगने के बाद अपना जो हुक होता है उसको क्या करता है, उसी के अंदर पेनिट्रेट करके उसका भोजन ये खाता है, ठीक है। तो इसको क्या कहा जाएगा? परजीवी। जैसे जूं क्या होता है, हमारे शरीर पर परजीवी है, यहीं पे पैदा होता है, हमारा खून चूसता है, हमारे फर्म रहता है, तो भी क्या हो गया? परजीवी हो गया, ठीक है। वो भी क्या हो जाएगा? परजीवी। और जिसके ऊपर रहता है, जिसके ऊपर रहता है उसको क्या कहा जाएगा? परपोषी, मतलब दूसरों को पोषित कर रहा है, ठीक है। जिसका खाना ये खा रहा है, जिसके घर में रह रहा है, वो हो जाएगा परपोषी और ये हो जाएगा आपका परजीवी, ठीक है। अगला घटपर्णी क्या होता है? घटपर्णी के बारे में मैंने आपको बताया था, ये पौधे ऐसी जगह पर उगते हैं जिस जमीन में नाइट्रोजन की कमी होती है। अब उनको नाइट्रोजन की पूर्ति करनी है क्योंकि उनको भी प्रोटीन बनाना है, बिना नाइट्रोजन के प्रोटीन बनेगा नहीं। तो क्या करते हैं, अपने पत्तियों को एक घड़े के आकार में परिवर्तित कर लेते हैं। उसके बाद उसमें जब भी कीड़े फंसते हैं तो वे पाचक रस का सिक्रेशन करते हैं और उनको पचा के उसका जो नाइट्रोजन, कीड़े के अंदर का जो नाइट्रोजन होता है उसका प्रयोग करते हैं अपने लिए प्रोटीन बनाने के लिए घटपर्णी पौधे करते हैं, ठीक है। ये हो गया। अगला प्रश्न हमारा है, माँ पौधे की भांति पौधा मिलता है। मैं कहने का मतलब ऐसा पौधा जिसकी जो जेनेटिकली कैसा हो, एकदम अपनी माँ जैसा हो, अपने माँ जैसा हो, तो अगर आप उसका तना काट के आप लगाएंगे तो उसमें सभी जो जीन होंगे वो एकदम ठीक उसी प्रकार होंगे जैसे उसकी माँ के पौधे में थे, ठीक है। तो जैसे जब हम, आपने देखा होगा, जब आप गन्ने का तना काट के गन्ना लगाते हैं तो कभी ऐसा नहीं होता कि आप रिजेक्ट वाले गन्ने का पौधा लगाए हों और जो एकदम मुलायम वाला अच्छे अच्छे किस्म का गन्ना होता है वो उसमें से उग जाए, नहीं होता ना। तो जब आप तना काट के किसी का लगाते हैं तो ठीक उसी प्रकार का पौधा उगता है जैसे जिसका तना काट के आपने लगाया है, ठीक है। ये भी याद रखिए। अगला है, अगर अग्नाशय में खराबी हो जाए तो क्या होगा? भाई अगर अग्नाशय में खराबी हो जाए तो अग्नाशय में क्या होता है, एक तो पाचक रस सिक्रीट होते वो नहीं होंगे, ठीक है।
ठीक है। और दूसरी बात क्या होती है, वो उस पर पाई जाती है लंगरहैंस की दीपिकाएँ, उसमें क्या होता है, वो इंसुलिन, ग्लूकेगान और सोमैटोस्टेटिन का सिक्रीशन करते हैं, तो उसमें क्या होगा, ग्लूकेगान सिक्रीट नहीं होगा, पाचन क्रिया ठीक नहीं होगी। ये भी ऑप्शन सही हो सकता था क्योंकि यहाँ से भी सभी पाचक एंजाइम निकलते हैं, लेकिन यह पार्ट जो है ये बेसिकली बेस है HARMONE पे, इसलिए हम इसको लगाएंगे, नहीं तो आप इसको इसको लेके भी जा सकते थे, इसमें विवाद हो सकता था। पाचन क्रिया ठीक नहीं होगी भाई, पाचक रस भी अग्नाशय सिक्रेट करता है, तो अभी तो अभी के लिए ग्लूकेगान सही है, लेकिन पाचन क्रिया ठीक नहीं होगी ये भी सही हो सकता है, क्योंकि यहाँ से भी सभी प्रकार के पाचक एंजाइम सिक्रीट होते हैं जो भोजन के पाचन में मदद करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि माँ और शिशु के बीच गले लगना या चूमना निम्न HARMONE में से किसके मोचन को प्रेरित करता है? ये प्रेरित करता है ऑक्सीटोसिन को। ये ऑक्सीटोसिन वही HARMONE है जो दुग्ध को स्रावित करता है, ठीक है। जब माँ अपने बच्चों को गले लगाती है, चूमती है तो ऑक्सीटोसिन सिक्रीट होता है, उसके बाद स्तन में दूध का स्रावण बढ़ जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर भंडारित रहता है, यह कहाँ भंडारित होता है ग्लाइकोजन में? यकृत में ये भंडारित हो जाता है, ठीक है। सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? यकृत, ठीक है। अग्नाशय सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि, ये भी याद याद रखना। मैंने आपको बताया था ना कि जो हमारा शरीर है बहुत चालाक है, वो जब जितना काम होता है उतना ग्लूकोज ब्लड में दौड़ाता है, ज़्यादा हो गया उसको स्टोर करके डाल देता है यकृत में, और ज़्यादा हो गया तो उसको फैट के रूप में डिपॉजिट कर देता है। तो वही हमने बताया, एक करंट अकाउंट चलाता है, एक सेविंग अकाउंट चलाता है, सेविंग में यकृत में सेव करता है, एक फिक्स डिपॉजिट हमारे पेट पे, हमारी थाई पे, ठीक है, और गर्दन पे, जहाँ भी होता है वहाँ चेहरे पे वो फैट इकट्ठा करा देता है, ठीक है। और जब ये दोनों ख़त्म हो जाते हैं आपका करंट और सेविंग अकाउंट, तब जाके आपका फिक्स डिपॉजिट वो तोड़ता है। इंसुलिन प्राप्त होता है, इंसुलिन किससे? पर डहेलिया की जड़ों से प्राप्त होता है, ठीक है। इंसुलिन यहाँ से भी प्राप्त किया जा सकता है कृत्रिम रूप से। पीयूष ग्रंथि अपने प्रेरक HARMONE की वजह से अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों को स्रावित सक्रियता को नियंत्रित करती है। निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य करती है? वह हमारी है पराअवट ग्रंथि, ठीक है। यह ग्रंथि पीयूष ग्रंथि के हिसाब से काम नहीं करती, ये अपने हिसाब से ये काम करती है। इसका काम क्या है? इसका मेन काम यह है कि यदि ब्लड में कैल्शियम की मात्रा घट जाए, ठीक है, ये अगर ब्लड में कैल्शियम की मात्रा घट जाती है तो ये एक HARMONE सिक्रीट करता है, पैराथायराइड HARMONE, ठीक है।
मोबाइल पे लिखते बनता नहीं, इसलिए लिखता नहीं हूँ, आप सुन लीजिए। अगर ब्लड में कैल्शियम की मात्रा घट गई तो ये सिक्रेट करता है पैराथायराइड HARMONE और वह कैल्शियम की मात्रा को ब्लड में मेंटेन करता है। यदि बढ़ गई कैल्शियम की मात्रा ब्लड में तो ये कैल्सीटोनिन सिक्रेट करता है, ठीक है, कैल्सीटोनिन सिक्रेट करता है जो ब्लड से ज़्यादा कैल्शियम की मात्रा को अवशोषित कर लेता है, ठीक है। और यह पिट्यूटरी ग्रंथि द्वारा ये मैंने मेंटेन नहीं होता, ठीक है, ये पिट्यूटरी ग्रंथि द्वारा ये मैनेज नहीं होता। THYROID ग्रंथि में थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला HARMONE है कौन सा? तो यह है THYROID स्टिमुलेटिंग HARMONE. ये क्या करता है? THYROID ग्रंथि में थायरॉक्सिन के सिक्रीशन को बढ़ाता है, ठीक है, THYROID के सिक्रीशन को बढ़ाता है। एफ एस एच क्या होता है? ये होता है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग HARMONE. ये क्या करता है? यह वृषण की शुक्र जनन नलिकाओं में शुक्राणु जनन में सहायता करता है। मतलब ये हमारे जो स्पर्म हैं उनके उनके जनन में क्या, उनके पैदा होने में ये मदद करता है एफ एस एच, ठीक है। और अंडाशय में फॉलिकल की भी वृद्धि का क्या करता है? ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग HARMONE. ये दो काम करता है, हमारे जो शुक्राणु हैं उनके जनन में मदद करता है और फॉलिकल के डेवलपमेंट में। और L T H, L T H कौन सा होता है? यह दुग्ध, इसे कहते हैं लैक्टोजेनिक HARMONE, ठीक है। इसका मुख्य कार्य शिशुओं के लिए स्तनों में दुग्ध का स्राव कराना, ठीक है, एल टी एच। और ए सी टी एच ये होता है एड्रीनोकार्टिट्रोपिक HARMONE, ठीक है, एड्रीनोकार्टिकोट्रोपिक HARMONE या एड्रेनलिन के स्राव, मतलब वही गैस, वही HARMONE जिसकी वजह से मैंने ठेला पलटा था, एड्रेनलिन, उसके स्राव को बढ़ाता है ए सी टी एच, ठीक है। तो ये सभी HARMONE हैं, आप HARMONE को याद करिए। ये सब के सब HARMONE कहाँ से सिक्रेट होते हैं? पीयूष ग्रंथ से, मतलब पिट्यूटरी ग्लैंड। इसलिए इस पिट्यूटरी ग्लैंड को क्या कहा जाता है? इसे मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। सबसे छोटी ग्रंथि होती है, पॉइंट सिक्स जी एम की होती है, ठीक है। और इस पिट्यूटरी ग्लैंड स्थित कहाँ होती है? ये स्फेनाइड हड्डी के गड्ढे में, ठीक है। हमारे जो सिर है उसमें एक हड्डी है स्फेनाइड, उसी के गड्ढे में स्थित होती है। जहाँ स्थित होती है उसे सेला टर्सिया कहते हैं, ठीक है, सेला टर्सिका कहते हैं जिस गड्ढे में ये रहती है, ठीक है। इसे मास्टर ग्रंथ के नाम से जाना जाता है। तो अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से किसे पूर्ण पाचक रस कहा जाता है? तो अग्नाशय, अग्नाशय को पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। अग्नाशय से जो मतलब PANCREAS से जो रस निकलता है उसे पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। ये हमारा सही हो जाएगा। और इसी का जो लैंगरहैंस की दीपिकाएं इस पे जो होती है उसी से अल्फा बीटा गामा से BETA CELL से इंसुलिन का सिक्रेशन होता है, ठीक है। यकृत सबसे बड़ी ग्रंथि है, ठीक। अग्नाशय सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है। अगला प्रश्न है, मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है? तो ये है हमारा मेडुला ऑब्लांगेटा, ठीक है। ये किसी को निगलन के लिए तथा उल्टी के लिए यही जिम्मेदार होता है, ठीक है, मेडुला ऑब्लांगेटा। तो इस प्रकार हमारे सभी प्रश्न खत्म हुए और ये एक ऐड है हमारी कोचिंग की तरफ से कि यदि आप संविधान और राज्य व्यवस्था पढ़ना चाहते हैं आरओ एग्जाम के लिए या यूपीएसआई के लिए या पीसीएस मेंस के लिए, ठीक है, प्री मेंस, तो इसको इतनी सरल भाषा में लगभग 25 घंटे का वीडियो होगा जो 50 लेक्चर में समाहित है, ठीक है, एक लेक्चर आधे घंटे से ज़्यादा का नहीं है। वहाँ से आपको ये भी पता चलेगा कि कौन से वर्ड लिखने चाहिए, ठीक है, कि जिससे अच्छे नंबर मिले, ठीक है, और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, किस चैप्टर से कौन सा प्रश्न बन सकता है, ठीक है, ये सब चीज़ें उन लेक्चर में बताई गई हैं। यूट्यूब पे इस तरह से कोई लेक्चर आपको नहीं मिलेगा संविधान एवं राज्य व्यवस्था की जिसने इतने डिटेल में और इतने कम वीडियो में बताया हो। तो यदि आप संविधान एवं राज्य व्यवस्था पढ़ना चाहते हैं अच्छे से तो प्लीज़ आइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे, आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा, आप अच्छे से उसे पढ़िए और अपने एग्जाम में अच्छे नंबर गेन करिए। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे बंद करते हैं। जय हिंद, जय भारत।